सफलता पाने की कोई उम्र नहीं होती। इतिहास गवाह है कि इतिहास रचने वाले लोग कभी अपनी उम्र नहीं देखा करते। वह हर वक्त इतिहास रखने की कोशिश में लगे रहते हैं। हम किसी भी काम की शुरुआत करने से पहले सोचते हैं, क्या यह मेरे लिए सही समय है? क्या इस चीज को शुरू करने के लिए मेरी उम्र हो चुकी है? क्या मुझमें उस काम को करने की काबिलियत है? कभी-कभी हमें यह लगता है शायद इस काम को करने की उम्र व वक्त निकल गया है। हम में से अधिकतर लोग बिजनेस तो करना चाहते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले ही डर कर आगे कदम नहीं बढ़ाते हैं। बस दिमाग में हमेशा यह उथल-पुथल चलती रहती है, हमारा बिजनेस सक्सेस होगा भी या नहीं, हमें यह हमें यह प्रॉफिट देगा भी या नहीं, मैं इसमें रिस्क लूं या नहीं। बस हमारे अंदर इसी कॉन्फिडेंस की कमी के कारण हम उन अपॉर्चुनिटी को दरकिनार कर देते हैं जो हमारे कैरियर का टर्निंग पॉइंट हो सकती है। अगर आप भी किसी नए काम या बिजनेस को शुरू करने में हिचकिचा रहे हैं, अगर आप में भी कॉन्फिडेंस की कमी है, तो यह स्टोरी आपको जरूर अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगी। ऑक्सीजन बगैर जीवन ही संभव नहीं है। जिस तरह ऑक्सीजन हमारी नेसेसिटी है, चॉइस नहीं है। जब हमें ऑक्सीजन नहीं मिलती तो हम पूरा जोर लगाते हैं, पूरे हाथ पैर मारते हैं, पूरी फाइट करते हैं, क्योंकि ये चॉइस नहीं है, ये कंपल्सरी है, कोई ऑप्शन नहीं है। यही हमारे गोल्स के साथ भी है। जब ऑक्सीजन की तरह सक्सेस भी हमारी नेसेसिटी बन जाएगी, सक्सेस हमें चाहिए ही चाहिए, कोई ऑप्शन नहीं है, ये हमारे लिए मस्ट है, तब आपका पूरा टैलेंट, पूरी कैपेबिलिटी, पूरा हुनर, पूरा एंथुजियाज्म बाहर आएगा। आप पूरे हाथ पैर मारेंगे, हर कोशिश करेंगे, अपनी लिमिट्स के बियॉन्ड जाएंगे, बहाने नहीं मारेंगे, एक्सक्यूजेस नहीं ढूंढोगे, क्योंकि गोल्स आपके लिए नेसेसिटी है, ऑप्शन नहीं है। इसलिए आपके ड्रीम्स, आपके गोल्स, आपकी खुशी भी ऑक्सीजन की तरह है। अगर पूरे नहीं हुए तो इसे ऐसे कैसे जाने दे, क्योंकि हमारे और आपके लिए success is not a choice, it is a necessity. World war one के दौरान मिसेस रोज के पति रशिया से बाहर निकल चुके थे। थ्री साल बाद रोज के निकलने की बारी थी। वह कहती है कि उनके पास उतने ही पैसे थे, इसलिए एक एक करके रशिया से बाहर निकले। उन्होंने पोस्ट पर तैनात सैनिक से बोला, मैं बॉर्डर पार आर्मी के लिए कुछ लेदर लेने जा रही हूं। लौटते समय तुम्हारे लिए स्लिवोविट्स की बॉटल ले आऊंगी। साइबेरिया से यात्रा करके रोज जापान पहुंची। वहां से एक छोटी सी नाव, जिसे पीनट बोट कहते हैं, उससे 7000 किलोमीटर दूर सिएटल, अमेरिका पहुंची। रोज को यूएसए में बड़ी कठिनाई हुई। न तो उनके पास पैसे थे, न एजुकेशन और न ही उन्हें इंग्लिश आती है। उन्होंने इंग्लिश फाइव साल की बेटी के साथ सीखी, जो उन्हें स्कूल में जो भी सीखा है उसे दोबारा सुनाती। मिसेस रोज ने अपने पति के साथ मिलकर ओमाहा में कपड़े की दुकान खोली। इसके साथ ही रोज सिलाई का काम भी करने लगी। इसी बीच फिफ्टी फिफ्टी डॉलर जोड़कर उन्होंने अपने सात भाई बहनों को रशिया से बाहर निकाला। धीरे धीरे काम चल ही रहा था।
तभी यूएसए में डिप्रेशन आ गया। उनका कपड़े का काम धीमा हो गया। रोज कहती हैं कि वह हमेशा से फर्नीचर उसको खोलना चाहती थी। तब तक उन्होंने डॉलर फाइव हंड्रेड बचा लिया था। आज सब उन्हें मिसेस बी कहकर बुलाते हैं। मिसेस रोज कहती है कि शुरुआत में बहुत मुश्किल हुई। जब आप गरीब इमिग्रेंट्स होते हो तो कोई आपकी मदद नहीं करता, न ही बिजनेस में कोई उधार देता। उन्होंने अपने घर का सामान बेचकर पैसे इकट्ठे किए, फिर बेसमेंट से सामान बेचना शुरू किया। जैसे जैसे रोज की बिजनेस में समझ बढ़ने लगी, वैसे वह अच्छा और सस्ता सामान बेचने लगी, जिसके कारण दूसरे बड़े फर्नीचर वालों को काफी तकलीफ हुई। उन्होंने उन पर फेयर ट्रेड लॉज तोड़ने का इल्जाम लगा दिया। रोज, जो कि हमेशा से चतुर और आत्मविश्वास से भरी इंसान थी, वह कहती हैं कि मैंने कोई लॉयर नहीं किया, मैं खुद ही सारे बिल और खर्चे की रसीदें जज के पास लेकर पहुंची। उनसे बोला कि मैं अपना सारा खर्च मिलाकर टेन परसेंट प्रॉफिट पर सामान बेचती हूं। अब आप बताओ, मैं अपने कस्टमर्स से कितना पैसा लपेटूं? यह शब्द थे रोज ब्लमकिन के, जो अभी कुछ ही साल पहले अमेरिका में अनपढ़ और गरीब औरत थी। उनके कॉन्फिडेंस और बेबाकी से जज चकित रह गए। सबसे बड़ा लेसन यहां पर यह है, कोई भी कॉन्फिडेंस और हिम्मत के साथ पैदा नहीं होता। जब आप ईमानदारी और सूझबूझ से अपना काम करते हो तो आपके अंदर अपने आप गजब का कॉन्फिडेंस आ जाता है। ऐसा कॉन्फिडेंस सबको प्रभावित करता है। केस खारिज करने के बाद जज ने खुद डॉलर वन थाउजेंड फोर हंड्रेड यानी कि आज के समय में लगभग एक लाख का फर्नीचर खरीदा। रोज यही पर नहीं रुकी। बड़े बिजनेसमैन ने उनको परेशान करने के लिए केस किया था, लेकिन उन्होंने यही केस का रिजल्ट एडवर्टाइजमेंट के रूप में छपवा दिया कि इतना सस्ता फर्नीचर की कोर्ट केस हो गया। इन सारे व्यवधानों के बाद भी मिसेस रोज ने सस्ता फर्नीचर बेचना जारी रखा। अब उनकी पॉपुलैरिटी और अधिक बढ़ गई, लेकिन बिजनेस में सब कुछ इतना आसान वो स्मूथ नहीं होता। उनकी पॉपुलैरिटी देखकर उनके कंपेटिटर ने मिसेस रोज के सप्लायर को सप्लाई करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर आपने मिसेस रोज को फर्नीचर दिया तो हम सब नहीं लेंगे। हम सब मिसेस रोज से बहुत पहले से इस बिजनेस में हैं, उनसे ज्यादा स्टेबल भी हैं। मजबूरन सप्लायर में ने मिसेस रोज को सप्लाई करना बंद कर दिया। अब एक बार फिर मिसेस रोज के सामने बड़ी प्रॉब्लम थी, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। फिर उन्होंने फर्नीचर अपने स्टेट के बाहर से मंगाना शुरू कर दिया। उन्हें पता था कि जब फर्नीचर बाहर से आएगा तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बढ़ेगी। उन्होंने अपने स्टोर के खर्चे कम रखे। वह खुद ही स्टोर के काउंटर और सेल्स पर्सन का काम संभालने लगी। उन्होंने सभी कॉस्ट को कंट्रोल में रखा। धीरे धीरे उनका फर्नीचर मार्ट बढ़ता चला गया। आगे आने वाले समय में उनका फर्नीचर बिजनेस पूरे अमेरिका में फैल गया। अमेरिका की हर छोटी बड़ी सिटी में उनके स्टोर हो गए। रोज ब्लिंकिंग भी वॉरेन बफेट से बहुत इंप्रेस थी।
मिसेस रोज कहती है कि बफेट जानते थे मैं बिजनेस के साथ कुछ करना चाहती थी। एक दिन वह स्टोर में आए। उन्होंने मुझसे कहा कि आप अपना बिजनेस कितने में बेचेगी? मैंने बोला सिक्सटी मिलियन डॉलर, जिस पर वह तुरंत राजी हो गए। रोज ने अपना बिजनेस इसलिए बेचा ताकि बाद में उनके बच्चों में लड़ाई ना हो, सब मिलकर काम कर सके। आज नेब्रास्का फर्नीचर मार्ट की कीमत डॉलर वन बिलियन से भी ज्यादा है। वॉरेन बफेट मिसेस बी को अपना आइडियल मानते हैं। बफेट कहते हैं, सब इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, हालांकि केवल पैसे की बात नहीं है। मैं ऐसे लोगों के साथ बिजनेस करना पसंद करता हूं जो बिजनेस और काम के लिए पैशनेट हो। 90 साल की उम्र में बिजनेस बेचने के बाद भी मिसेस रोज 102 साल की उम्र तक काम करती रही। इतने लंबे समय तक इंसान केवल पैसे के लिए काम नहीं कर सकता। उनको बिजनेस करने का, कुछ नहीं से कुछ पैदा करने का पैशन था।